नमश्कार मैं विवेक कुमार आप देख रहे हैं सीटी बिग न्यूज फ्यूचर मेकर लाइफ केर प्राइवेट लिमिटेड कमपनी में देश भर के लाख लोगों ने निवेश किया हिसार के रेडिस्केर मार्केट में कमपनी का मुख्य कार्याले है जहां रूजाना सैक्रों निवेशकों की आवाजा ही लगी रहती थी आज भी हालात ऐसे ही है लेकिन दौर बदल गया है वह कंपनी जिसके कार्याले के अंदर हलचल होती थी आज कंपनी के बाहर निवेशकों की हलचल नजर आ रही है कंपनी के CMD राधे शाम को पूछताच के लिए तेलंगाना पूलिस ने हिरासत में लिया हुआ है कमपनी के मुख्य कारयाले को सील करने के साथ ही कमपनी के बैंक खातों को भी सीज कर दिया गया है जिसमें पांच बैंक शामिल है बैंकों के नाम हम आपको बता दें इंडस बैंक, बंधन बैंक, एक्सिस बैंक, HDFC बैंक और केंरा बैंक इसमें शामिल है बैंक खातों के सीज होने के बाद कम्पनी से जुड़े निवेशकों का पे आउट भी अधर में लटता हुआ नज़र आ रहा है तमाम तस्वीरें साफ होने के बाद भी कम्पनी के प्रमोटर लगातार निवेशकों को धीरज बन्धाने वाले वीडियो अप्लोड कर रहे हैं सिटीपिक निवेशकों के साथ है जो कम्पनी के साथ जुड़े हुए हैं जाहिर तोर पर आप जहां भी लाकों का निवेश करते हैं और कम्पनी के साथ कुछ इस प्रकार की स्थिती पैदा हो जाए तो डर भी स्वाभा भी खो जाता है यहां हम आपको वही दिखा रहे हैं जो ताज़ा अपडेट कह रहा है हमारा यह उदेश कता ही नहीं है कि हमारी खबरों से आपके दिल को ठेस पहुंचे लिए हम सब एक साथ एक नए है हम सब एक साथ एक नए Ce रवेकल के रादेश यां से रहे भखवाने के नाए ये तो हम भी चाहते हैं कि जिन लोगों ने कमपनी में निवेश किया है उनका पैसा ना डूबे लेकिन जिस प्रकार से जाच प्रक्रिया चल रही है उससे तो साफ जाहिर है कि अभी आप लोगों को और इंतजार करना पड़ सकता है आपको बता दें कि तेलंगाना पूलिस की जाच पूरी होने के बाद कमपनी के CMD को प्रोडक्शन वारंट पर हिसार लाया जाएगा यहां भी उनसे पूछताच की जाएगी हिसार में जाच के लिए SIT का गठन किया गया है जिसमें BSP दलजीत सिंग और BSP अमरजीत सिंग मामले की छान भी इन कर रहे हैं कमपनी के CMD राधे शाम के बोलने का अंदाज कमपनी के प्रमोटरों और निवेशकों को खूब भाता है उनके चाहने वालों की तादात ऐसी है कि उन्हें सुनने के लिए पल भर में भारी भीड जूब जाती है यहां हम आपको एक पुराना वीडियो दिखा रहे हैं आप भी देखिए कितना क्रेज है कमपनी के CMD का लोगों के बीच आप लोगों से में एक रिक्वेस्ट है मेरी आप से कि अंदर तो जा नहीं सकते और यहां पर मैं आप लोगों से विल लिया हूं तो अगर थोड़ा अगंटा अंदर में प्रोग्राम चला लूँगा तो एक बार हम अपने अपने घर अपनी फिल्ड पर जाएं और आज को चला जाम है तो प्रसासन भी प्रिशान है पूरी अंदर की तो हम सब लोगों को इस हिंदुस्तान को आगे बढ़ाना है ना कि ववेस्टा बिगाड़नी है मैं आग सब लोगों से बोलता हम विल्कुल शांती से हराम से लोग उधारन दे कि ऐसा सेमिनार हमने कभी नहीं देखा और सीमडी सर को बगेर सुनी इतने प्यार से के एक आज रिकोर्ड काईम कर दो है ये रिकोर्ड ये फिचर मेकर के प्रमोटर सोशल मीडिया के माध्यम के माध्यम से निवेशकों को यकीन दिला रहे है कि कंपनी को कोई खत्रा नहीं है कंपनी के कारयाले पर आज सील जरूर लगी है لیکն जल्द ही ये खुल जाएगा यहां तक कि कंपनी के प्रमोटर सीम डी के नाम से नारी लगा कर निवेशकों को खोँब लोबा रहे है City Week News को Future Maker के MD बंसीलाल सिहाग की एक आडियो मिली है जिसमें वे निवेशकों को उमीद ना छोड़ने की अपील कर रहे हैं सुन लीजे क्या कह रहे हैं कमपनी के MD बंसीलाल मेरे प्यारे Future Maker परिवार के भाई और बेनों Future Maker के बारे में नाना परकार की बाते की जा रही है मैं आपको सब बताना चाहता हूँ कि सरकार अपना काम कर रही है और हम जांच में उनका सहोग दे रहे हैं Future Maker ना तो कभी गलत था ना है और ना होगा इस समय हम सभी इकठे रहकर एक दूसरे का सहोग देना है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जांच सही दिसा में हो रही है और बहुत जल्द ये मुसिवत का समय भी निकल जाएगा Future Maker एक करांती है मेरे देश के लोगों की करांती जीत Future Maker परिवार की होगी मिला है वहीं निवेशकों की भी उम्मीद जरूर जागी होगी चलिए उम्मीद पर तो दुनिया काइम है लेकिन हम कानूनी जाच को भी कैसे भूल सकते हैं